Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं इस ड्रामा का Episode 10 Explain करूंगी। आई होप आपको पहले की वीडियो अच्छी लगी हो। अगर ये भी लगती है तो लाइक, comment और सब्सक्राइब कीजिए, जिससे आपको आगे की अपडेट मिलती रहे। और जो कोई इस चैनल में नया है वो पहले पीछे की वीडियो देख लीजिए, जिससे कहानी में जो कुछ हो रहा है वो आपको समझ में आ जाए। जल्दी से कहानी को स्टार्ट करा जाए। कहानी की शुरुआत उसी सीन से होती है जहाँ पर सू हेसु को ज़बरदस्ती किस कर रहा होता है। फिर वो पीछे हट जाता है और वो देखता है कि हेसु काँप रही है और वो रो भी रही होती है, तो वो उसे अपने साथ ले जाता है और उन्हें जाते हुए जुंग देख लेता है। फिर वो बुक को ये बात बताने आता है और वो किस बात का यकीन नहीं करता क्योंकि एक कोर्ट लेडी पहले से बाहर नहीं जा सकती। और यहाँ पर वो कहता है सू इन सब चीज़ों को नहीं मानता, तो वो हेसु को ज़बरदस्ती ले गया होगा। और यहाँ पर वो उसकी बात से एग्री करता है और उसे यहीं पर रहने के लिए कहता है। पर जुंग इस बात से डिसएग्री करता है क्योंकि उसे सू की चिंता हो रही होती है कि अगर किसी को पता लग गया कि एक कोर्ट लेडी पहले से बाहर गई है तो उसका क्या होगा। फिर वो मान जाता है उसे अपने साथ ले जाने के लिए और उससे कहता है कि मैं तुम पर विश्वास करता हूँ। फिर हम देखते हैं सू हेसु को बीच के पास लाया होता है और यहाँ पर हेसु मन में कहती है कि अगर किसी को पता लगा तो हम मुसीबत में आ जाएंगे और हाइनस। तब वो कहता है तो फिर हम क्या करें, हम भाग जाए, अगर तुम ऐसा चाहती हो तो मैं ऐसा कर सकता हूँ। फिर वो बीच में चलता है जहाँ पर सू कहता है अगर मुझे कभी सोनिक को छोड़ना होता तो मैं तुम्हें यहाँ पर लाता। और यहाँ पर उसके बारे में जितने भी र्यूमर्स हैं उसे वो गलत प्रूफ करता है और कहता है क्या अभी भी मुझे इस जगह को छोड़ना पड़ेगा। और हेसु मन में सोच होती है कि वो श्योर है कि वो उसका वहम था और यहाँ पर वो उसे डरना नहीं चाहिए और सू को वायलेंस रास्ते में जाने से रोकना चाहिए। और वो कहती है कि वो जहाँ पर भी रहे खुशी से रहे। और वो कहता है मैं कर सकता हूँ अगर तुम मेरे साथ हो तो। तब वो मना करती है क्योंकि वो एक कोर्ट लेडी है और वो पैलेस में ही रहेगी। और वो कहता है तो फिर मैं भी पैलेस में रहूँगा। और वो ये भी बताती है कि वो किसी और को पसंद करती है। तब वो कहता है क्या ये बेका है? तब वो कहती है नहीं वो बेका नहीं है। यहाँ पर सू कहता है तब ठीक है अगर बेका नहीं है, अगर वो कोई और इंसान है किसे पता मैं उसे मार डालूं। मैंने जब कहा कि तुम मेरी हो उस दिन जिस दिन योनवा ने तुम्हें मारा था उस दिन मैंने सच में तुम्हें अपना मान लिया था। तुम मुझे वैसे देखती हो जैसे मैं पहले था और तुमने कहा कि तुम मुझसे डरती हो, मैंने विश्वास नहीं किया। तुम एक लौती मेरी साइड हो। मैं सॉरी नहीं हूँ कि मैंने तुम्हें किस किया, मैं तुम्हें यहाँ पर लाया और मैंने तुम्हें धमकी दी कि किसी और के लिए फीलिंग्स मत रखो। मैं इनमें से किसी चीज़ के लिए सॉरी नहीं हूँ। और वो उसे एक हेयर पिन देता है और हेसु कहती है मैं तो बस तुम्हारी हेल्प करना चाहती थी, मैंने नहीं कहा था कि तुम मुझे अपना दिल दो। और यहाँ वो कहता है तो फिर मुझसे भागने की कोशिश करो और अगर तुम्हें ये पिन फेंकनी है तो फेंक सकती हो। और वो वहाँ से चले जाता है। फिर हम देखते हैं वो वापस आ रहा होता है और सामने से जुंग और वुक आता है जहाँ पर वुक के चेहरे में बहुत ज़्यादा जेलेसी दिख रही होती है, पूरा फूक चुका होता है ये। फिर जुंग हेसु को नीचे उतारने के लिए आगे जाता है पर सू उसे नहीं छोड़ता क्योंकि वो उसे यहाँ पर लाया तो वही उसे पहले छोड़ेगा। तब वो कहता है अगर तुम्हें किसी ने देख लिया तो लोग बातें बनाएंगे। तब सू कहता है राजा ने मुझे पहले से ही हेसु को दे दिया है। और वो कहता है तुम्हें दे दिया है?
और यहाँ पर सिचुएशन को समझते हुए हेसो फोर्थ प्रिंस के साथ जाने के लिए रेडी हो जाती है, क्योंकि उसने रिस्पॉन्सिबिलिटी ली है और वो उसे कुछ नहीं होने देगा। और यहाँ वो भी मान जाता है और जुंग कहता है तुम उन्हें ऐसे नहीं जाने दे सकते क्योंकि सू का कोई भरोसा नहीं कि वो उसे पहले से जाएगा। तब वो कहता है मैं उसे ज़्यादा दूर जाने नहीं दूंगा अगर उसने ऐसा नहीं किया तो। ये लास्ट टाइम है कि मैं उसे ऐसे जाने दे रहा हूँ। और यहाँ वो हेसू की बात कर रहा होता है और यहाँ उसका गुस्सा साफ साफ दिख रहा होता है। फिर हम देखते हैं कोर्ट लेडी हो हेसू को ढूंढ रही होती है, तभी वहाँ पर हेसू आ जाती है सू के साथ और यहाँ वो कुछ कहने वाली होती है कि तभी सू उसके पक्ष में कहने लग जाता है और यहाँ पर लेडी है उसे जाने के लिए कहती है। तब वो कहता है कि मैं आप पे भरोसा करता हूँ कोर्ट लेडी ओ, और वो चले जाता है। वो फिर हेसू को डांटने लग जाती है कि उसकी काइंडनेस की वजह से फोर्थ प्रिंस कितना चेंज हो गया है और यहाँ वो उसे समझाती है कि पहले से कैसी जगह है जहाँ पर उसे हर एक कदम फूक फूक के रखना होगा, जैसे कि वो एक पतली सी बर्फ की सीली में चल रही हो। तब वो पूछती है कि अब वो क्या करे। तब वो कहती है कि जब तक फोर्थ प्रिंस की फीलिंग्स कूल डाउन नहीं हो जाती तब तक उसे इंतजार करना होगा। फिर हम थर्ड प्रिंस को देखते हैं जो आर्चरी कर रहे होता है, तभी वहाँ पर वुक आता है और यहाँ पर थर्ड प्रिंस का निशाना लग रहा होता है पर वुक का एक भी नहीं लग रहा होता। और यहाँ थर्ड प्रिंस उसे एक एडवाइस देता है कि वो उस चीज़ के बारे में इमेजिन करे वहाँ पर जो उसका टारगेट है और यहाँ वो उसे भड़का रहा होता है और ये सोचने में मजबूर करता है कि असलियत में उसका टारगेट है कौन। और आप लोगों ने तो गेस कर लिया होगा कि उसका टारगेट है कौन। और वहाँ से थर्ड प्रिंस जाता है और तभी वुक का भी निशाना लग जाता है।
फिर हम हेसू और वुक को देखते हैं जहाँ पर वो उससे पूछती है क्या वो गुस्सा है और यहाँ पर वो अपनी साइड की सफाई देने लग जाती है।
तब वो कहता है कि वो गुस्सा नहीं है, वो अपसेट है, वो हमेशा चिंता करता रहता था और बहस करता रहता था, इसलिए उसने उसे यहीं पर रखा। पर सू उसे एक ही बारी में ले गया और उसे ये भी बताता है कि वो राजा से परमिशन मांगेगा उससे शादी करने के लिए, क्योंकि वो नहीं चाहता कि वो उसे फिर से एक बार खो दे। जैसा लेडी ये कहती थी कि उसे नींद नहीं आती क्योंकि उसके सर पे इतना सारा बर्डन था और वो उसे वो सारा प्यार देगा जो वो लेडी हे को नहीं दे पाया। वो पैलेस को छोड़ देंगे और वेंगजू में चले जाएंगे और वहाँ एक नॉर्मल लाइफ जिएंगे।
और यहाँ हेसू मन में सोचती है वो बिल्कुल नहीं बदला, वो मुझे हर्ट नहीं करेगा, मैं उसके साथ खुश रह सकती हूँ। क्या हो अगर वेंगजोंग उसे मार दे तो? तभी
वो कुछ से पूछता है क्या तुम्हें मेरे प्रॉमिस में विश्वास नहीं है, और यहाँ पर वो मना करती है। तो वो उसके पास आके पूछता है तो फिर मुझे अभी जवाब दो, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? और तभी वहाँ पर लेडी हो जाती है और यहाँ वो उनसे कहता है कि मैं Explain कर सकता हूँ। तभी वो कहती है अगर तुम दोनों का रिलेशनशिप एक्सपोज हो गया तो तुम्हें क्या लगता है कौन पहले मरेगा? और यहाँ वो उसे समझाती है कि अगर वो एक कोर्ट लेडी से रिलेशनशिप रखेगा तो उसकी रैंक नीचे गिर जाएगी और उसे बहुत बड़ी पनिशमेंट मिलेगी। फिर वो उसे अपने साथ ले जाती है और यहाँ पर वो बताती है कि उनकी तबीयत ख़राब है इसलिए वो पैलेस छोड़ सकती है, तो वो उसके साथ उसके होम टाउन चले। और यहाँ पर हेसू उनसे कहते हैं कि एट प्रिंस ने उससे शादी करने के लिए कहा है और वो सोचिए कि वो हाँ कर दे। फोर्थ प्रिंस के बारे में सोचो, क्या तुम उन दोनों के बीच में सर्वाइव कर पाओगी? अगर उन दोनों में से किसी की भी फीलिंग चेंज हुई तो तुम मुसीबत में आ जाओगी। तब सू कहती है कि एट प्रिंस ऐसा नहीं है, वो अलग है।
तब वो कहती है नहीं, पैलेस एक ऐसी जगह है जहाँ पर लोग अपने वादों से मुकर जाते हैं। तब वो अपने बारे में बताती है तुम्हें तो पता लग ही गया होगा जिस पर्सन को मैंने अपना दिल दिया था वो अभी थ्रोन में बैठे हैं। कभी वो मुझसे शादी करना चाहते थे पर उन्हें थ्रोन को भी प्रोटेक्ट करना था, इसलिए वो एक छोटी सी गांव की छोटे से हर्बल मेडिसिन सेलर की बेटी को भूल गए। मैं उनके साथ रहना चाहती, इसलिए मैंने प्रॉमिस किया कि मैं एक कोर्ट लेडी की तरह रहूँगी, ना कि एक वुमन की तरह। मैं उनके लिए चाय बनाती, उनके बाल धोती, उनके कपड़े पहनाती। मैं अपने पुराने प्यार को योर मैजेस्टी कह के बुलाती हूँ। मैं उन औरतों को नहलाती हूँ जो अब उनकी है। और ये सब बताते हुए वो उसे समझाना चाहती है कि अगर वो अभी नहीं निकली तो वो बहुत बड़ी मुसीबत में फंस सकती है। पर हेसु नहीं मानती क्योंकि उसे यकीन होता है जब तक वो को थ्रोन की चाह नहीं है तब तक वो उसके साथ खुश रह सकती है और वो उस पर ट्रस्ट करती है।
फिर हम देखते हैं सू हेसू का इंतज़ार कर रहा होता है और जैसे ही हेसू आ जाती है वो कहता है तुम आराम कर सकते हो, मैं कोर्ट लेडी ओ से बात कर लूँगा। और वो जा रहा होता है तभी हेसू उसे रोकती है और कहती है मैं आपकी मदद करूँगी।
फिर हम देखते हैं सू उसका मेकअप करते हुए सोचती है ना मैं आपसे डरती हूँ ना ही मैं आपसे नफरत करती हूँ योर हाइनेस, मुझे बस आपकी चिंता है। फिर वो उससे कहती है जब लोग उनके हार्ड टाइम से गुजरते हैं और कोई इंसान उनकी मदद कर देता है वो लोग उस पर्सन को अपना मानते हैं और वो पर्सन फ्रेंड कहलाता है, चाहे वो फ्रेंड हो या फिर Love. अफेक्शन अफेक्शन ही होता है पर इसमें फ़र्क है। मुझे इस बात की चिंता है कि आपको इस फ़र्क की वजह से मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई है। तब सू उसका हाथ पकड़ता है कहता है एक्चुअली मुझे तुम्हारी चिंता हो रही है, मेरे पास अलग अलग टाइप के अफेक्शन नहीं है, चाहे वो फ्रेंडशिप का हो या फिर Love का, मेरे लिए वो सभी एक ही हैं। तब वो खड़े होके कहता है तुम मुझे अपने आप से दूर करने की बहुत कोशिश कर रही हो, ये मेथड मेरे पे काम नहीं करेंगे। और वो उसे अपने पास खींचता है और कहता है मैंने कहा था प्रिपेयर्ड रहो। और वो उसे किस करने जा रहा होता है तभी हेसु अपने मुंह में हाथ रख लेती है और वो कहता है चिंता मत करो, मैं तुम्हारी परमिशन के बिना तुम्हें किस नहीं करूँगा। और जाते हुए सू को जुंग मिलता है। यहाँ पर वो मस्ती करता है और जुंग कहता है मैं बहुत डर गया था जब मैंने देखा फुटप्रिंट्स तुम्हें ले जा रहा है। तब वो बताती है कि वो ताज़ा हवा खाने गई थी और उसे बहुत मज़ा आया। तब वो कहता है वो ऐसी चीज़ें करता रहता है, मुझे ये पसंद नहीं। तब वो कहती है अपने भाई को जानने की थोड़ी कोशिश करो, योर हाइनेस आपको बचपन से प्यार मिला है पर उसे नहीं, उसके पास कोई फैमिली भी नहीं थी जिससे वो क्लोज रह सके। तब वो कहता है काइंडनेस लोगों से ऐसे ही नहीं मिल जाती, उसे आपको कमाना पड़ता है मेहनत से। और जब से सू यहाँ पर आया मदर और यो बिल्कुल चेंज हो चुके हैं। तब वो कहती है कहीं तुम उसका ब्लेम सू पे तो नहीं डालोगे? तब वो कहता है नहीं, मुझे पता है उसकी गलती नहीं है, और अगर सू नहीं होता तो उसे पता नहीं लगता कि उसके मदर और यो कितने सारे ट्रबल क्रिएट करते हैं। और वो बहुत मिस कर रहा है पुराने दिनों को जब वो एक साथ खुश रहते थे। तब हेसु कहती है मैं भी उन दिनों को याद करती हूँ, मुझे भी वापस जाना है। फिर हम देखते हैं वो को जो अपनी मदर और सिस्टर को बता देता है कि वो सू से शादी करने वाला है और वो राजा की परमिशन लेके यहाँ से दूर चले जाएगा और उसे कोई भी चाह नहीं है क्राउन की। और यहाँ पर योनवा मना करती है क्योंकि अगर वो राजा नहीं बना तो उन्हें प्रोटेक्ट कौन करेगा। तब वो कहता है राजा बनने के अलावा भी बहुत सारे तरीके हैं उन्हें प्रोटेक्ट करने के लिए, वो उस पर ट्रस्ट करे। क्वीन भी उसके साथ होती है और उसे कहती है उसे वेल प्रिपेयर्ड रहना पड़ेगा क्योंकि ये ईजी नहीं है। तब वो वहाँ से चले जाता है और यहाँ पर योनवा कहती है आपको उसे रोकना चाहिए था, आपने उसे रोका क्यों नहीं। तब वो कहती है कि मैं भी थ्रोन के पीछे भाग भाग के थक गई हूँ।
उसे जैसे जीना है उसे जीने दो। तब वो कहती है, दस साल पहले की बात है जब आपको यहाँ से निकाल दिया गया था, क्योंकि आपके ऊपर ब्लेम था कि आपने उस कोर्ट लेडी का मिसकैरेज करवाया है जिसे किंग पसंद करता है, और सबको पता था कि ये काम क्वीन यो का है, पर किसी ने भी आपकी मदद नहीं की और ऐसा अटैक फिर से हम पे हो गया तो। और यहाँ पर क्वीन उसे समझाती है कि वो इन सब की चिंता ना करे, पर यहाँ योनवा नहीं सुनती क्योंकि उसने अपने नए गोल सेट कर लिया है। ना ही वो किंग की डॉटर बनेगी, ना ही वो किंग की सिस्टर बनेगी, अब वो गॉड जैसी बनेगी जो किंग से भी ऊपर है और उन्हें उसे माफ़ करने की कोई ज़रूरत नहीं है। और वो सीधे क्वीन यो के पास चली जाती है। फिर हम देखते हैं बेका को जो ग्यो बैंग आया होता है और वहाँ पर वो नए स्टूडेंट्स को देख रहा होता है, तभी उसकी नज़र रिफ्यूजी किंगडम वाली प्रिंसेस पे पड़ती है। फिर हम देखते हैं वो प्रैक्टिस कर रही होती है
और उसे लगता है कि कोई उसे देख रहा है, तो वो कहती है कौन है वहाँ। तभी वहाँ पर बेका आता है और उससे पूछता है कि वो कैसी है। तब वो पूछती है क्या तुम मेरा पीछा कर रहे हो, तुम्हें किसने हायर किया है और तुम हो कौन। तब वो बताता है कि वो यहाँ पर म्यूज़िक प्ले करने आया था और भला वो उसका पीछा क्यों करेगा, वही हमेशा उसका पीछा करती रहती है। और तुम्हारे बोलने के ढंग से तो लगता है कि तुम एक नोबल फैमिली से बिलोंग करती हो। तब वो कहती है तुम कोई भी हो, म्यूजिशियन या फिर पेंटर, अपने काम पे ध्यान रखो, किसी के स्टेटस को आंकना अच्छी बात नहीं होती। तब बेका कहता है तब से हम तीन बार मिल चुके हैं, चलो एक दूसरे को इंट्रोड्यूस करते हैं, तुम्हारा नाम क्या है। तब वो बुकसुन कहती है और कोई उसे वो ही बुलाता है और उसे वहाँ से जाना पड़ता है और बेका को पता लग जाता है कि उसने अपना नाम गलत बताया।
फिर हम क्वीन यो को मिस्टर पार्क और नाइन प्रिंस के साथ देखते हैं, जहाँ पर ये लोग प्लानिंग प्लॉटिंग कर रहे होते हैं कि वो सू को राजा के सामने ऐसा दिखाएंगे कि वो क्राउन प्रिंस के खिलाफ है, वो बस उनकी राजगद्दी को हटियाना चाहता है। फिर हम सू और बेका को देखते हैं और इन दोनों की बातों से हमें पता लगता है कि क्राउन प्रिंस अपने नानी के यहाँ गए हैं कुछ मैटर को सॉर्ट आउट करने। और फिर बेका सुबह की बात को लेकर सू को समझाता है कि अगर वो सू को एक ऑर्डिनरी लड़की की तरह ट्रीट करेगा तो वो दोनों मुसीबत में आ सकते हैं, उसे उसके लिए मुसीबत क्रिएट नहीं करनी चाहिए। तब सू कहता है मैं उसके लिए मुसीबत नहीं क्रिएट कर रहा हूँ, मैं नहीं चाहता कि वो कोई मुसीबत में फंसे,
पर आज मैं एक मिस्टेक करने ही वाला था, मुझे नहीं पता लोगों से कैसे रिलेट करते हैं, क्या इस बात के लिए मुझे जज करना चाहिए। तब वो कहता है मुझे नहीं पता था तुम सू की इतनी केयर करते हो।
तब वो कहता है पूरी दुनिया में मेरे पास सिर्फ तुम और हेसू ही हो। तभी वहाँ पर मिस्टर चॉय भागे भागे आता है जो सू को बताता है कि क्राउन प्रिंस की फैमिली ने दो बार टैक्स के मनी को चुराया है और अब सभी पावरफुल फैमिली ये चाहती है कि आप उन्हें निकाल दें। फिर हम देखते हैं सभा का माहौल, जहाँ पर सभी क्राउन प्रिंस को एक्यूज कर रहे होते हैं कि उनका भी हाथ होगा इन सभी चोरियों के पीछे और क्राउन प्रिंस साफ साफ मना करते हैं। फिर मिस्टर पार्क राजा जी से रिक्वेस्ट करता है कि उन्हें क्राउन प्रिंस को हटाना होगा और उन सब की रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट किया जाए। तब राजा जी कहते हैं अगर ऐसी बात है तो आप ही बताइए कौन सूटेबल है क्राउन प्रिंस मो के अलावा। और यहाँ क्राउन प्रिंस हैरान होता है और दूसरे जो मिस्टर पार्क होता है जो क्राउन प्रिंस के साथ होता है वो कहता है योर हाइनेस आप कह रहे हैं कि आप क्राउन प्रिंस को हटा रहे हैं। तब राजा जी कहते हैं क्राउन प्रिंस को हटाने के लिए मुझे अलग चॉइस चाहिए, तो आप ही बताइए प्रिंस मो के अलावा और कौन बन सकता है क्राउन प्रिंस। और जैसे क्वीन यू ने प्लानिंग प्लॉटिंग की थी, सभी मिनिस्टर सू का नाम लेते हैं, जिससे उन दोनों में मिसअंडरस्टैंडिंग पैदा हो जाए। फिर हम क्राउन प्रिंस मो को देखते हैं जो उदास लग रहे होता है। तभी वहाँ पर नाइन प्रिंस आता है जो बताता है कि उसने बस सू को बताया था कि आपकी फैमिली में क्या हो रहा है और यहाँ पर वो उन्हें भड़काने की कोशिश करता है। फिर हम देखते हैं राजा जी सू, मिस्टर चॉय और क्राउन प्रिंस को, जहाँ पर राजा जी कह देते हैं कि सू को अब वापस सिंजू जाना होगा क्योंकि उन्हें पता होता है इस सब के पीछे उसकी मदर का हाथ है और वो यूज़ कर रही है सू को थ्रोन तक पहुँचने के लिए। तब सू कहता है मेरा तो उनके साथ इंटरेक्शन भी नहीं है, मुझे क्यों जाना चाहिए, ये अनफेयर है। एक इंसान का दिल बहुत ही चालाक होता है, तुम्हें अभी ये महसूस नहीं हो रहा होगा, पर जैसे जैसे तुम गलत महसूस करते रहोगे तुम उस ईमानदारी को भूल जाओगे जो तुम अभी महसूस कर रहे हो। और इनकी बातें सुनने के बाद सू को अपनी मदर की बातें याद आती हैं कि उसके फादर उसे मैनिपुलेट कर रहे हैं। तब वो कहता है आपको भी मेरी ट्रू फीलिंग से कोई मतलब नहीं है। तब वो कहता है मैं भी चाहता हूँ तुम्हें अपने साथ रखना बहुत लंबे समय तक, पर मैं क्या करूँ, स्प्राउट्स के उगने से पहले उन्हें काट देना ही सही होता है, पहले से ऐसे ही वर्क करता है। फिर हम देखते हैं एक कोर्ट लेडी को, जहाँ पर एक मेड उसके पास आती है और वो कोर्ट लेडी कहती है उसी लड़की के हाथों ये सर्व होना चाहिए। फिर वो हाँ कह के वहाँ से चली जाती है। फिर वो कोर्ट लेडी योनवा के पास जाती है और योनवा कहती है क्वीन यू को इसके बारे में कुछ भी पता नहीं होना चाहिए। फिर हम देखते हैं सू अपनी मदर के पास आया होता है और वो कहता है आपने मुझे इतना परेशान किया वो कम नहीं था, आप मुझे अब अकेला कब छोड़ेंगे। तब वो कहती है तुमने तो कहा था कि तुम्हें राजा बनना है, मैं तो बस तुम्हारी मदद कर रही थी, अगर सब मेरे प्लान के अकॉर्डिंग रहा तो तुम थ्रोन में ज़रूर बैठोगे। झूठ कम बोलिए कि ये सब मेरे लिए है, मुझे नहीं पता आप क्या कर रही हैं, पर आपका प्लान सक्सेसफुल नहीं होगा। और वो बता देते हैं कि वो क्राउन प्रिंस को जहर पिला के मरवाने वाली है और ये उस दिन होगा जिस दिन वो यहाँ से जाने वाला होगा। तब वो कहता है आपको लगता है मैं इस इन्फॉर्मेशन से कुछ भी नहीं करूँगा। तब वो कहती है तुम उनसे क्या कहोगे कि ये सब मैंने तुम्हें बताया। तब वो कहता है मुझे यही करना चाहिए और मैं यही करूँगा। तब वो कहती है फिर मैं बता दूंगी, मैंने ये इसलिए किया क्योंकि मैं चाहती थी कि तुम राजा बनो। हमने तुम्हारी नेक्स्ट क्राउन प्रिंस के लिए रिक्वेस्ट भी डाल दिया है। पैलेस ऐसा ही है, यहाँ पर एक दूसरे को मार के ही काम चलता है। अगर तुम इन सबको रोकना चाहते हो तो रोक लो, तुम अपनी गर्दन को नोचने की कोशिश कर रहे हो। तब वो कहता है कुछ भी आपके हिसाब से नहीं होगा। और वो जा रहा होता है तभी वो कहती है राजा ने तुम्हें निकाल दिया, अभी भी तुम्हें समझ में नहीं आया, वो कोर्ट लेडी टी सर्व करने के बाद मर जाएगी और क्राउन प्रिंस भी, सब कुछ तुम्हारा होगा। तब वो कहता है मैं आप पे विश्वास कैसे करूँ। तब वो कहती है तुमने ही कहा था अगर तुम राजा बनते हो तो तुम अपने भाइयों को नहीं मानोगे, मैं तुम पे ट्रस्ट करती हूँ इसलिए मैं तुम्हारा सपोर्ट कर रही हूँ। फिर हम देखते हैं मिस्टर चॉय देखते हैं आसमान की तरफ, क्राउन प्रिंस का स्टार फेड होता हुआ दिखाई देता है। फिर हम मिस्टर पार्क और वही को देखते हैं जहाँ पर वो लोग प्लानिंग प्लॉटिंग कर रहे होते हैं क्योंकि वही यहाँ पर राजा जी को मारने आई है और अगर मिस्टर पार्क उनकी हेल्प नहीं करता है तो वो सबको बता देगी कि उन्होंने लेटर बेक चीज़ के साथ क्या किया है, तब वो सर्वाइव भी नहीं कर पाएंगे। तब वो कहते हैं मैंने तुम्हें अडॉप्ट किया, तुम्हें इतना अच्छे से बड़ा किया क्योंकि तुम मुझे अंकल बुलाते हो, अगर मैंने तुम्हारे साथ कुछ कर भी दिया तो तुम मेरा क्या ही बिगाड़ दोगी। तब वो कहती है ऑफकोर्स आपने ये अपने अंदर की अच्छाई की वजह से थोड़ी ना किया है। और वो उनके ऊपर चाकू मारने वाली होती है कि तभी वहाँ पर बेका आ जाता है जो ये सब कुछ देख लेता है
और वो ही भी उसे देख लेती है तो वो ऐसे प्रिटेंड करती है कि मिस्टर पार्क ने उसे छेड़ा है और मिस्टर पार्क भी ऐसी एक्टिंग करता है और जाते हुए वो बेखा को पीछे से देख के जाता है। फिर बेखा कहता है वो यहाँ पर, तभी वो वही के पास जाता है और पूछता है क्या तुम ठीक हो? तब वो कहती है तुम बस प्रिटेंड करो यहाँ पर कुछ नहीं हुआ। तब वो कहता है मुझे भी ऐसा लगता है कि मुझे इन्वॉल्व नहीं होना चाहिए और अगर तुम ऐसी रही तो यहाँ पर तुम आराम से रह सकती हो। और वो जा रही होती है तब वो कहता है क्या ये तुम्हारा है, शायद तुम्हें ये वापस नहीं चाहिए। फिर हम वो को देखते हैं जो लेडी हे के पास आया होता है और यहाँ पर वो उनसे बातें करता है कि वो अपने कर्ज को कभी नहीं भूलेगा और वो प्रॉमिस भी नहीं कि वो हेसु को हमेशा प्यार करेगा, इसलिए वो उन्हें देखती रहे। अब हम देखते हैं वो दिन आ जाता है जिस दिन सू को यहाँ से जाना होता है, वो को शादी के लिए पूछना होता है और क्राउन प्रिंस को जहर वाले कप में चाय पिला के मारना होता है और यहाँ पर ये सब बहुत इंजॉय कर रहे होते हैं। और यहाँ क्वीन यो नोटिस करती है कि क्राउन प्रिंस अपनी अल्कोहल नहीं पी रहे हैं, तो वो पूछ लेती है क्या उन्हें अभी भूख नहीं है। तब वो बताते हैं कि आजकल उन्हें अल्कोहल डाइजेस्ट नहीं हो रही है और सॉरी उन्हें चिंता देने के लिए। तो फिर उनके लिए टी मंगाई जाती है। फिर हम हेसु को देखते हैं जो वहाँ पर काम कर रही होती है कि तभी वो वाली मेड उसके पास आती है जो प्लानिंग में उनके साथ है और वो कहती है कि उसकी तबीयत ख़राब है तो क्या वो उसकी जगह सर्व करने जा सकती है। तब हेसु कहती है I am sorry, court lady ओ ने मुझे मना किया है प्रिंस को सर्व करने से। और यहाँ पर वो कहती है अच्छा फिर तो तुम कुछ नहीं कर सकती। फिर वो यहाँ पर चक्कर खाने का बहाना बनाती है तो हेसु को जाना ही पड़ता है। फिर हम यून और सुंदयोक को देखते हैं जहाँ पर यून सुंदयोक पे चिल्ला रहा होता है कि वो दोनों लेट हो गए हैं और यहाँ पर सू भी आ जाती है और उन दोनों की लड़ाई देख रही होती है। फिर यून की नज़र सू पे पड़ती है जहाँ पर वो उसे देखता ही रह जाता है। फिर सू आगे आती है और उसे ग्रीटिंग देती है। तब वो कहता है मैंने कहा जल्दी चलो। तब वो कहती है पहले उसकी ग्रीटिंग एक्सेप्ट करो। तब वो कहता है क्या? तब वो बताती है अगर उसने ऐसा नहीं किया तो उसे ऐसे ही खड़ा रहना पड़ेगा। तब वो कहता है सिर उठाओ और वो सू को फिर से देखने लग जाता है, इसलिए वो कहता है मुझे तुम्हें बिल्कुल नहीं देखना, इसलिए अपना सिर घुमा लो। तब वो हाँ कहती है और वो कहता है अब से हम जब भी मिलेंगे तुम अपना सिर घुमा लेना, तुम्हें समझ में आया? मेरा मूड अब ख़राब हो चुका है इसलिए मैं जा रहा हूँ, अगर तुम्हें मुझे फॉलो करना है तो तुम आ सकती हो या फिर नहीं भी। और वो चल जाता है। तब सुंदयोक कहती है अगर तुम्हें इतना बुरा लग रहा है तो तुम उसकी सेकंड वाइफ क्यों नहीं बनी। तब वो कहती है तुम उसे इतना पसंद करती हो कि तुम उसके लिए इस तरीके का ख्याल रखती हो, उसे देखते रहना, ध्यान रखना वो पैलेस की यूजलेस फाइट में इन्वॉल्व ना हो। और वो जल्दी से भाग जाता है, इसलिए उसे किसी के भी ज़्यादा क्लोज मत होने देना। तब वो कहती है मैं अब उसकी वाइफ हूँ, तुम्हें उसका ज़्यादा ध्यान रखने की जरूरत नहीं है। और वो भी गुस्से से वहाँ से चली जाती है। फिर हम देखते हैं हेसु की चाय की चेकिंग हो रही होती है और वहीं दूसरी तरफ सू भी बताने वाला होता है क्राउन प्रिंस को सच्चाई। तभी वो देखता है कि हेसु चाय लेके आ रही होती है और उसे अपनी मदर की बात याद आती है, कोर्ट लेडी मारी जाएगी जो चाय सर्व करेगी। फिर क्राउन प्रिंस कहता है सू तुम कुछ कह रहे थे? तब वो कहता है हाल ही में मैंने आपके लिए बहुत सारा ट्रबल क्रिएट किया है, तो आपके भाई के रूप में मुझे आपसे तीन ड्रिंक चाहिए हमारे रिलेशनशिप को स्ट्रांग बनाने के लिए। तब क्वीन यो और यनवा उसकी तरफ देखती है। तब क्राउन प्रिंस कहता है साउंड गुड, पर ये टी है अल्कोहल नहीं, अब क्या करे? तब वो कहता है जैसा मूड मेरा आज है ऐसा लगता है कि मुझे चाय से ही नशा हो जाएगा। फिर हेसु उसे चाय देती है पर वो चाय का कप नीचे गिरा देता है और वो उससे सॉरी कहती है। तब वो बताता है कि ये उसका फॉल्ट था क्योंकि उसने कोई ऑयली चीज़ टच की थी इसलिए उसके हाथ ऑयल के थे। क्राउन प्रिंस कहता है कि दूसरा कप लाया जाए। फिर हेसु दूसरा कप लाती है क्राउन प्रिंस सर्व करता है और हेसु सू को देती है और सू वो चाय पी लेता है क्योंकि उसे लगता है कि पहले कप में पॉइजन था और वो अब टूट चुका है तो उसे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और वो कहता है कि ये आपकी लंबी उम्र के लिए। फिर से वही प्रोसेस होता है और यहाँ पर सू दूसरा कप भी पीता है ये कह के कि आप कोरिया के लिए लड़ते रहे, ये आपके फॉर्च्यून के लिए। और फिर वो अपनी मदद की तरफ देखता है और मन में कहता है कप में पॉइजन नहीं था, चाय में पॉइजन है। फिर हेसु उसे तीसरा कप सर्व करती है और यहाँ पर वो मन में कहता है मैं पॉइजन पी रहा हूँ जो तुम मुझे सर्व कर रही हो। और यहाँ पर उसके हाथ भी काँप रहे होते हैं जो हेसु देख लेती है और वो पीने से पहले कहता है फ़र्क नहीं पड़ता कि हम दोनों के बीच में कोई भी आए अपनी सिली बातों को लेकर, मैं चाहता हूँ कि हमारी फ्रेंडशिप कभी भी चेंज नहीं हो। और ड्रिंक करते हुए वो हेसु की तरफ देखता है और यहाँ यनवा भी टेंशन में आ जाती है और यहाँ क्राउन प्रिंस थैंक्स करता है उसकी सिंसेरिटी के लिए और वो योर हाइनेस से रिक्वेस्ट करता है कि वो सू के सिंजू जाने वाले ऑर्डर को विड्रॉ कर ले। और जैसे कि चाय खत्म हो चुकी होती है इसलिए हेसु भी वहाँ से चली जाती है और यहाँ सू हेसु को जाते हुए देख रहा होता है और उसने अपने आप पे कंट्रोल कर रखा होता है। फिर वो राजा जी से कहता है कि उसे यहाँ से थोड़ी देर के लिए बाहर जाना है और जाते हुए उसके मुँह से थोड़ा सा खून निकलता है क्योंकि पॉइजन का असर होने लगा है। और इसी के साथ हमारे ये एपिसोड खत्म होता है। Thank you so much for watching.